अभी तक आपने देखा कि कैसे क्रिस्टल के लालच में साइन्टिस्ट मंगल ग्रहेपर भहरूपया भूत और भूतनी के बीच फस जाता है अब आगे अरे फस गया मैं तो आगे कुआ पीछे खाई क्या करू भगवान अगर मैं यही रहता हूँ तो अकेला इस ग्रहेपर बिना ऑक्सिजन के बला कब तक जीवित रहूँगा इस ग्रहेपर इन क्रिस्टल की वैल्यू तो सिर्फ पत्थर के टुकडो के समान है इसकी असली कीमत तो प्रित्वी पर है और अगर वापी स्पेस्शिप में गया तो पक्का मरूँगा ही मरूँगा अरे किस सोच में पढ़ गया साइन्टिस्ट पहले तो बड़ी यंगरे जी मार रहा था अब तू बता हाउस दे जोज यह सुनकर साइन्टिस्ट बहुत डर जाता है साइन्टिस्ट बहुत दिमाग चलाता है और फिर उसे अपनी जान बचाने की एक तरकीव सूचती है वह उनसे कहता है अरे जरा एक बात बताओ क्या तुमें ये स्पेस्श ये फुडानी आती है अरे गदे हम तो खुदई उनका दर्दी वर जा सकते है देखो ये मजाग करने का समय नहीं है थोड़ी देर में ऑक्सिजन खतम हो जाएगी और हम तीनों की यहीं पर जान चली जाएगी ऐसा क्या वैसे जान तो तेरी हम भी ले सकते है फीक है ले लो मेरी जान पर एक बात याद रखना कि मेरे बिना तुम वापस प्रिथवी पर नहीं जा सकते और हाँ इस ग्रहा पर पानी की एक बूंद भी नहीं है ये सुनकर वो सोच पर पढ़ जाते है तभी भूत भी भूत से कहती है एक बार मरकर तो हम भूत बन गए और अगर अब दुबारा मर गे तो पता नहीं क्या बनेंगे नहीं मुझे अपने घर जाना है बैतर यही होगा कि हम तीनों एक साथ मिलकर काम करें वो दोनों साइंटिस की बात मान लेते हैं और स्पेशिप से नीचे उतर कर उसकी मदब करने लगते हैं वो जैसे ही क्रिस्टल को हाथ लगाते हैं तबी सब कुछ हिलने लगता है और आसमान से एक और स्पेशिप तेजी से उनकी ओर आती दिखाई देती है स्पेशिप उनके पास आकर रुपती है उसमें से एक एलियन निकलता है कौन हो तुम और यहां क्या कर रहे हो एलियन को देख कर साइंटिस डर जाता है और बोलता है हम यहाँ पर यह क्रिस्टल लेने आये हैं और उन्हें लेकर बस जा ही रहे हैं ऐसा तुम कर साइंटिस और भी जादा डर जाता है तभी भूत जोर जोर से हसता है और एलियन से कहता है अरे तुमसे ये इंसान डरते होगे हम भूत है भूत हम किजी दे नहीं डरते तभी भूत और एलियन लड़ने लगते हैं ये जानवर तो बहुती खदरनाग है तभी भूती अपनी शक्ति से एलियन की आग पर वार करती है और मौकर देख तीनों अपनी स्पेस्शिप की ओर भागने लगते हैं वो तेजी से स्पेस्शिप में जाते हैं और दर्वाजा बंद कर लेते हैं आज तो बाल बाल बच गए अरे क्या आप ठीक हैं? अरे भाईया साइन्टिस्ट हमें बस जल्दी से प्रित्वी पर ले चलो हाँ एक प्रित्वी ही है जहां किसी चीज की कोई कमी नहीं है थोड़ी ही दे में वो तीनों धर्थी पर पहुँच जाते हैं और स्पेस्शिप से उतरते हैं और चैंकी सास लेते हैं अब इस धर्थी को छोड़ कर कभी नहीं जाऊंगा आप प्लीज मुझे माफ कर दें मेरी वज़े से आपको इतनी तकलीव होई साइन्टिस्ट मेरी नचरों से दूर चला जा आज तेरे लालच की वज़े से हम एक बार और मर जाते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए चल सब्सक्राइब कीजिए और हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए पहल आइकन दबाना ना भूले